दोस्तो आज की सुडियों हम बात करने वाले हैं बजाज फाइनेंस परसनल लोन इंट्रेस्ट रेट 2024 के बारे में interest तो यह देखिए यहां पर जो interest amount दिया हुआ ना यह loan के amount पर depend करता है आप loan कितना ले रहा है उस हिसाब से यहां पर rate आप interest लगता है उसके बद अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर लिखाओ processing piece तो आप जो loan लेंगे उस पर इतना processing piece लगेगा अगर आप देखेंगे तो बजाज finance का जो personal loan है उस पर flexi piece भी होता तो flexi piece जो है कितना लगेगा तो अगर आप यहां पर देखेंगे यहां पर दो लाग का अगर आप loan लेते हैं तो आपको 1999 रुपए flexi piece देना होता है तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर और भी बहुत सारे flexi piece दिया हुए है आप इनको बारी बारी से पढ़ सकते हैं यहां पर 12,999 तक का आपका जो flexi piece है यहां पर दिया हुआ है और यहां पर देखेंगे यहां पर दिया हुआ है loan amount भी मतलब 30,000,000 से उपर का अगर आप लेते हैं loan तो यहां पर flexi piece जो है 12,999 रुपए है तो इस तरह से यहां पर आप flexi piece भी पढ़ सकते हैं उसको बता दें अगर आप बजाइज finance के personal loan प्रसेंस को देखना चाते हैं खुच से तो आपको वीडियो के नीचे description में हम इसका link के देदेंगे आप वहां पर click करके directly इस page पर आ सकते हैं और यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर बजाइज finance का जो personal loan है अगर आप personal loan का EMI पे नहीं कर पाते हैं तो आपको bounce charge देना पड़ता है amount पर जो है bounce charge depend करता है तो यहां पर 700 से 1200 रुपए पर bounce पर आपको bounce charge देना पड़ सकता है अगर आप में अहां पर देखेंगे यहां पर panel charge दिया हुआ है तो आपको बता देगे जो आपका loan amount है उस पर आपको EMI पे करना होता है अगर EMI को pay करने में आप देरी करते हैं तो आपको उस पर charge देना होता चार्ज कितना लगेगा तो यहां पर अगर आप देखेंगे बजाई finance का जो personal loan का fee's होता है कितना होता है interest rate उसका 11-32% होता है आप जो loan लेंगे उस loan के amount पर निर्बर करता है rate आप interest कितना होगा अब हम बात कर लेते हैं अगर आप बजाई finance का EMI calculate करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं तो इस क्या करना यहां पर आ जाना यहां पर com नहीं है आपको dot co लगाना है अगर com लगाएंगे तो यह वाली website open नहीं होगी वेबसाइट का यहां पर loan IMI calculator दिया हुआ है ऐसे ही अगर आप बजाई finance का आप loan IMI calculator चेक करना चाहते हैं तो आप यहां पर देखेंगे यहां पर बजाई finance का loan IMI calculator दिया हो आप यहां पर click करनेंगे और click करने के बाद आप यहां पर आ जाएंगे और यहां पर देखेंगे आपको loan amount इंटर करना होता जैसे यहां पर 2 लाग है तो हम इसको 3 लाग कर देते हैं यहां पर 3 लाग कर देते हैं इसके बद देखें यहां पर duration आपको change करना पड़ता है मतलब कितने मंत का आपका loan है आपको यहां पर देना होता है यहां पर ब्रेष्ट भी आपको डालना होता है तो बजाई finance का हम एक 11 परसेंट यहां बारे परसेंट यहां पर हम रख देते हैं इसके बद अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर आपको साइड में यूर मंथली यह माई कितना होगा आपको यहां पर सो हो रहा है